नमस्कार, आदाब, आप सभी का इस्तकबाल करती हूँ मैं Srijan Rajput C I T N C R T द्वारा प्रसारित इस लाइव और इंटरेक्टिव सेशन में। आप हमें देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर नौ पर, यानी ये जमात नौ के बच्चों के लिए उर्दू का सत्र है, जिसमें कि आज हमें आपके लिए एक खूबसूरत उन्वान लेकर आए हैं। वाकई ये बहुत खूबसूरत है क्योंकि इसका उन्वान इतना खूबसूरत है, Afsana- Mager woh Toot Gayi। तो ये खूबसूरत अफसाना है जिसमें कि हम एक सबक भी सीखेंगे और वो टूट गई, यानी यहाँ बात होगी एक महिला की, एक लड़की की। क्या कहता है ये अफसाना और किसके बारे में कहता है, इन सभी को जानने के लिए आपको हमारे आज के सत्र से जुड़ना होगा। यकीनन आपके मन में इस अफसाने का जो उन्वान सुनकर कई सवालात आए होंगे, कई आपके जहन में भी प्रश्न उठे होंगे, तो आप बेझिझक उन्हें हमसे साझा कीजिए। आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे फ़ोन नंबर के ज़रिए, जो आप इस समय अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। ये नंबर है आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ। इसके अलावा आप हमें ख़त लिख सकते हैं हमारी Mail ID पर। हमारी Mail ID है D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N. इन दो ज़रियों के अलावा, क्योंकि आप हमें हमारे एक और यूट्यूब चैनल यानी हमारे आधिकारिक YouTube channel N C E R T P M E Vidya class नौ के ज़रिए देख रही हैं, तो आप लाइव चैट बॉक्स ऑप्शन में जाकर भी अपने सवालात, अपने प्रश्न हमसे पूछ सकते हैं। तो अब आपका परिचय करवाना चाहूँगी, मिलवाना चाहूँगी आज के मेहमान से आप सभी को। हमारे साथ है मैम बेबी तबस्सुम मोहम्मद उमर अंसारी। मैम आदाब, बहुत बहुत इस्तकबाल है आपका।
शुक्रिया।
मैम Secondary टीचर हैं, अंजुमन आए इस्लाम हाई स्कूल सी एस टी मुंबई से हमारे साथ है, स्टूडियो में मौजूद है। तो मैम से आज जानेंगे इस अफसाने को। तो सबसे पहले मैम, इससे पहले कि हम इस अफसाने पर बढ़ें, मैं भी कुछ अर्ज़ करना चाहूँगी। शायद कोई ख्वाहिश रोती रही होगी, वरना मेरे अंदर क्यों ऐसी बारिशें सी होती हैं। हम देखते हैं कि कई बार औरतें अपने आप को समेटने के चक्कर में या घर परिवार को समेटने के चक्कर में अक्सर अपनी ख्वाहिशों को दरकिनार कर देती हैं। तो शायद इस अफसाने में भी कुछ ऐसा ही होने जा रहा है। तो सबसे पहले तो मैम आपसे यही जानना चाहेंगे कि ये जो अफसाने हैं, ये हम कक्षा नौ के बच्चों को पढ़ा रहे हैं, तो यकीनन हम चाहते हैं कि जमात नौ के बच्चे भी अब अफसाने लिखना सीखें। तो क्या खासियत होती है अफसानों की, और उर्दू के लिहाज से बात करें तो बच्चों को किस तरह से अफसाने लिखने चाहिए?
बेशक। सबसे पहले ये बताती चलूँ कि अफ़साने का मतलब ही होता है मुख्तसर कहानी, जहाँ हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो भी आसपास हमारे समाज में हो रहा है उसके तईं हम लिख सकते हैं।
हम्म।
और अफ़साना को नौवीं जमात में डालने का मकसद ही है कि बच्चे को समझ में आए कि कहानी क्या होती है और किस तरीके से वो और कहानी लिख सकता है। तो जो आज का हमारा उन्वान है Mager woh Toot Gayi, ये सालेहा आबिद हुसैन का लिखा हुआ अफ़साना है, जहाँ पर उन्होंने इस अफ़साने के ज़रिए तमाम औरतों को एक मैसेज दिया है, पैगाम दिया है, जो हम अफ़साने में देखते चलते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जी, तो मैम आगे बढ़ने से पहले एक और सवालात जो मेरे ज़हन में आता है वो ये है कि क्या ये Afsana जो हमारा समाज है, जो हमारा माशरे की ख़वातीन की अक्कासी करता है, उसके बारे में एक कटाक्ष सा जो है प्रस्तुत करता है?
जी हाँ, ये कहानी हमारे माशरे, हमारी सोसाइटी, समाज की जो है अक्कासी, तस्वीर कशी करती है, जो आए दिन ऐसे हालात का शिकार औरतें हैं कि उन्हें किस तरीके से, या इस कहानी में भी बता, बताया गया है कि हालात का मुकाबला किस तरीके से करना है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और साथ ही साथ वो कई मर्तबा शौहर के बुरे सलूक के बावजूद भी कभी अपने बच्चों के लिए, अपने ख़ानदान की खुशी के लिए, घर की खुशी के लिए वो कुछ बोल नहीं पाती, वो तमाम जुल्मों को, तमाम तकालीफ़ों को बर्दाश्त करती हुई चली जाती हैं। तो ये कहानी जो है वो समाज की अक्कासी करती है।
जी, तो मैम बिल्कुल आपसे चाहेंगे कि आप हमारे जमात 9 के बच्चों को इस अफसाने से रूबरू कराएं।
बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बच्चे बड़े गौर व खौज़ से कहानी सुनेंगे। ये कहानी का उन्वान है Mager woh Toot Gayi। Saliha Abid Hussain का लिखा हुआ अफसाना है। सालिहा आबिद हुसैन का तारुफ़ मैं पेश करती चलूँ। उनका नाम मुसद्दिका फ़ातिमा, ख्वाजा सकलैन की साहबजादी थी। 1913 में पानीपत में पैदा हुई। उनका ताल्लुक़ ख्वाजा हुसैन हाली के ख़ानदान से था। वो एक कहना चाहिए माहिर ड्रामा निगार, मुतरज्जिम, तलाश हक, तलाश हिंद, ये सब पढ़ने का शौक़ रखती थी। यही नहीं, उन शादी के बाद भी इन्होंने अपनी कहना चाहिए मालूमात में मज़ीद इजाफ़ा किया। नावल और अफसाना निगार दोनों में इन्होंने महारत हासिल की। अपनी इनकी तहरीरों में आप हमें जो है वो तहरीक आज़ादी की भी मालूमात मिलेगी। उन्होंने अपनी तहरीरों के ज़रिए इंसानी और तहज़ीबी कदरों को आम किया। औरतों के मसाइल और समाजी बुराइयों की इसलाह करने की भी कोशिश की इन्होंने अपने अफसानों के ज़रिए। साथ ही साथ हुकूमत हिंद से इन्हें पद्मश्री के एज़ाज़ से भी नवाजा गया।
हम्म।
इन्होंने जो तख्लीकात की उस पर नज़र डालते चले। अज़रा, आतिश खामोश, कतरे से गौहर होने तक, यादों के चिराग, अपनी अपनी सलीब, बातचीत, जाने वालों की याद आती है और यादगार हालिब। अब मैं ये बताऊं कि अफसाने की अज्जाए तरकीबी क्या है।
हम्म, हम्म।
सबसे पहले जब हम कोई भी अफसाना लिखते हैं तो उसमें हमें प्लाट किस तरह के हो, का होना चाहिए, मौजू कैसा हमें इंतखाब करना है, मकालमा यानी बातचीत कैसे करनी है हमें, टेक्निक, जुज़ियात निगारी, ज़बान व बयान। अगर अफसाने की गिरहें एक बार में नहीं खुलती, यानी हमें एक बार में समझ में नहीं आ रहा है अफसाना पढ़ने के बाद, तो हमें उसे दो या तीन मरतबा पढ़ना है। अफसाना पढ़ते वक्त इसके अज्जाए तरकीबी पर ख़ास तौर पर हमें गौर करने की ज़रूरत है।
प्लॉट, वाक़यात की जो नौइयत है उसका ताना बाना ही को प्लॉट कहा जाता है, जिससे कि वाक़यात के ज़रिए कहानी को आगे बढ़ाया जाता है। इस अफसाने का प्लॉट नहायत ही सादा है। कहीं कहीं आपको पेचीदगी नज़र आएगी कि बात कब कही गई, कैसे कही गई, वो मैं आपको अफसाने के दौरान बता दूंगी।
हम्म।
यही किरदारों के रवैये और समाजी सूरत हाल की वजह भी यही बताई गई है। वाक़या का अंदाज़ कहीं भी झोलपन नहीं है, आसानी और सादा जुमले हैं जो आसानी से कारी को समझ में आ सकते हैं। वाक़यात की नौइयत में इख्तिसार है, काली कारी को उलझन नहीं होगी बल्कि दिलचस्पी का बायस बनेगी। मौजू की वजाहत किस तरीके से हो और अफसाने का खुलासा।
हम्म।
किरदार निगारी अजीब व गरीब नौइयत की है। यहाँ किरदारों को कोई भी नाम नहीं दिया गया। उनके नामों की जगह यहाँ पर औरत, शौहर, बच्चे, बीवी, मुलाजिमा ऐसा करके किरदारों को बुलाया गया है। यहाँ तक कि मियाँ बीवी को भी नाम नहीं दिया गया। इंसानी रिश्तों की अहमियत पर ज़्यादा जोर दिया गया है, जो कि इस कहानी में रिश्तों की वजह से जो जज्बात निगारी सामने आई है वो एक अपने आप में दिलचस्पी का बायस बनती है। समाज में रिश्तों को बड़ी अहमियत देते हैं। हम अपने सबसे ज़्यादा लगाव किससे रखते हैं? घर वालों से। तो यहाँ भी यही बताया गया है। अफसाने के सयाक में रिश्ते, नौकर, अम्मा, भाभी, सहेली, मनोरमा, टीचर, अब्बा जी, शौहर, साहब, खाला, फूफी, ननन, ऐसे किरदारों को अहमियत दी गई है। यहाँ पर सबसे जो अहम किरदार अदा किया है वो बीवी और मर्द के किरदार ने। मर्द शौहर के किरदार को जो है वाज़ेह कर रहा है। मंज़र निगारी जो दो इक़्तिबास के शक्ल में की गई है, इक़्तिबासात पेश किए गए हैं जिसे हम पैराग्राफ कहते हैं। हर चीज़ बेजान नज़र आ रही है। कभी कभी मंज़र निगारी बहुत अहमियत भी होती है। वाक़यात को पुरकशिश तरीके से बयान किया गया है, रंग भरे गए हैं और मंज़र निगारी के साथ साथ जुज़ियात निगारी को भी बड़ी अहमियत दी गई है। अब हम आते हैं अपनी कहानी पर, Mager woh Toot Gayi। एक ऐसी औरत की कहानी जिसकी शादी के जब वक्त होता है उस वक्त जो है वो वालिदा तो शादी के लिए तैयार नहीं होती, लेकिन जो उनके वालिद हैं और घर के दूसरे लोग हैं वो शादी के लिए तैयार हो जाता है। लड़का उनसे तकरीबन उम्र में पंद्रह से सत्रह साल बड़ा होता है। बहरहाल शादी होती है। जब शादी होती है तो उसे सिखाया जाता है कि हमें जो है घर में किस तरीके से रहना है, और वो बखूबी, क्योंकि जैसे मैंने आपसे कहा कि यहाँ पे भाभी के भाभी का किरदार बताया गया, अम्मा की ज़िंदगी, फिर उनकी सहेली मनोरमा, इन तमाम लोगों की वो ज़िंदगी पहले ही देख चुकी होती है कि जो औरत है उसे हर तरीके से जो है वो सबको संभाल के सबको लेके चलना है। रिश्ता निभाने में जो रोल अदा होता है वो औरत बड़ा रोल अदा करती है, ऐसा उसे बचपन से ही सिखाया गया। शादी के बाद वो जो अपने घर जाती है वहाँ वो सबका दिल जीतती है, काम में माहिर, अपने शौहर की खिदमत करने में माहिर। उसके कुछ सालों बाद उन्हें एक बेटी होती है। एक बेटी के बाद दूसरी बेटी भी होती है। शौहर का मिजाज थोड़ा बरहम हो जाता है, चिड़चिड़ापन, बात ना करना, बात बात पे डांटना।
अब ये बहुत दिनों तक तो इसे लेके चल रही है कि नहीं जान दो, मुझे अपने बच्चों के लिए, अपने घर की खुशी के लिए, अपने ख़ानदान की खुशी के लिए तमाम चीज़ों को जो है वो समझ कर लेकर चलना है।
हुँ।
लेकिन कुछ दिनों के बाद ऐसा होता है कि उसे एक बेटा होता है जिसका नाम वो शोशो होता है। अब जो शोशो के बाद उसके वालिद, उसके जो वालिद हैं शोशो के, उनके बर्ताव में, उनके सलूक में तब्दीली आती है क्योंकि उसने अब बेटे को जो है जन्म दिया है। अब वो कुछ दिनों तक तो ये मामला अच्छा होता है, लेकिन कुछ दिनों के बाद क्या होता है कि दोबारा वही तमाम चीज़ें शुरू हो जाती हैं कि जैसे जुल्म ढाना और बात ना करना, रात गए देर से आना, तो ये तमाम चीज़ें जो हैं चलती रहती हैं। कहीं ना कहीं उसे जहन में परेशान करती हैं कि सबब क्या है कि ये घर इतना लेट आ रहे हैं, बात नहीं करते, और वो अपने आप में ही रोती रहती है। रोते रोते उसके दिमाग में एक कहानी चलती है कि कहीं ये मुझसे बेज़ार तो नहीं हो गए, कभी कुछ हो गया तो क्या मैं अपनी आगे की पढ़ाई एमए कंप्लीट कर लूँ, क्या मुझे कुछ और करना चाहिए।
हुँ, हुँ।
यानी कि जैसे बताया गया कि कहीं झोल नहीं है, कहीं कहीं बच्चे जो है इससे कंफ्यूज भी हो सकते हैं कि कहानी के आगाज़ में ये बताया जा रहा है कि वो शादी हो गई है, लेकिन वो कहानी के बैकग्राउंड में ये तमाम चीज़ें चल रही हैं कि वो अपनी उसी चीज़ों से परेशान भी हो रही है कि क्या मुझे दूसरी शादी कर लेनी चाहिए, नहीं मुझे अपने बच्चों की परवरिश करनी चाहिए।
हुँ। हुँ, हुँ।
ठीक है, आज ये तमाम दिमाग में मेरे सवालात चल रहे हैं, मैं किसी भी तरीके से आज जब वो आएंगे घर तो मैं अपने सवालात उनके सामने रखूँगी और उनसे बात करूँगी। जब शौहर घर आता है रात में तो कहती कि मुझे आपसे बात करनी है।
जी। हुँ। हुँ, हुँ।
तो शौहर उससे कहते हैं कि क्या बात है, तो कहती है कि अगर आपकी इजाज़त हो तो कुछ दिनों के लिए मैं अपनी अम्मी के घर जाना चाहती हूँ। तो बोले अभी जाना है, अभी चली जाओ, तुम्हें वैसे भी मोहब्बत नहीं है, बच्चे बड़े हो चुके हैं, ज़रा भी फ़िक्र मत करो, मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहता। जैसे वो जुमला सुनती है वो एकदम हक्का बक्का हो जाती है, कहते हैं कि सदमे में चली जाती है कि मैं नहीं, मैंने तो पूरी अपनी ज़िंदगी इनके लिए और इनके बच्चों के लिए, इनके घर के लिए, इनकी खुशी के लिए कुर्बान कर दी, और ये कह रहे हैं कि मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना, मैं किसी और को पसंद करता हूँ और अपनी ज़िंदगी उसके साथ गुजारना चाहता हूँ।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
ये सुनना होता है कि वो कहती है ऐसा कोई मेरी जगह कौन ले सकता है, कोई नहीं है जो मेरी जगह ले सकता है, मैं अपने शौहर से ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ, अपने बच्चों से मोहब्बत करती हूँ, तो मैं ऐसा नहीं होने दूँगी।
जी। हुँ, हुँ।
खैर ये तमाम बातचीत होकर वो अपने कमरे में जाती है, कमरे में जाकर बैठती है। उसी वक्त थोड़ी देर के बाद ही जो है वो मुलाजिमा आ जाती है। मुलाजिमा जब आती है तो वो कहती है कि मालकिन एक लिफ़ाफ़ा है, ये ले लीजिए। वो लिफ़ाफ़ा जो है अपने हाथ में लेती है तो वो क्या देखती है कि वो लिफ़ाफ़े में तलाक़नामा होता है।
हुँ।
अब वो ये देख कर फिर सदमे में आती है और उसके बाद जो है उसके मुंह से निकलता है, Mager woh Toot Gayi टूट गई टूट गई, जो कि इस सबक का उन्वान ही रखा गया है।
हुँ, जी। तो वाक़ई मैम इस अफ़साने को सुनते हुए बड़ी संजीदगी सी हम अपने आप में महसूस करते हैं, अपने ज़हन में हम ये ख़यालात भी लाते हैं कि हाँ, उन्वान बिल्कुल इस जो सब Afsana है उसको सटीक बैठता है, लेकिन फिर हाँ, क्योंकि कहानी के इस अफ़साने के कई रुख हैं, वो सोच रही है, फिर उसके बैकग्राउंड में, उसके दिमाग में कुछ और चल रहा है, तो इस अफ़साने के कितने रुख हैं ये भी आपसे जानना चाहेंगे।
इस कहानी के दो रुख हैं।
हुँ।
इस कहानी में जो दो रुख बताए गए हैं, एक वो जहाँ लड़कियों पर जुल्म किया जा रहा है उसकी दास्तान बयान की गई है, और एक तरफ गैर जिम्मेदार मर्दों के बारे में भी रोशनी डाली गई है। तो इसलिए इस कहानी के दो रुख हैं।
हम्म। जी, तो मैम आगे आपसे जानना चाहेंगे कि कहानी अब तो हम देख रहे हैं कि अब एक मोड़ पर आ चुकी है और हमने उन्वान तक हम पहुंच गए हैं, लेकिन कहानी अभी भी अधूरी सी लग रही है। ऐसा लगता है कि इस अफसाने को एक सकारात्मक दिशा तक ख़त्म करना ज़रूरी है। तो ऐसे में आपसे ही चाहेंगे कि आप इसे एक मोड़ दें और एक और लेके चलें।
ये कहानी जो है एक सबक दे रही है हमें।
हम्म।
जैसे कि हमने देखा कि जब बच्ची की शादी कर दी गई, जैसे कि इसमें बताया गया है, जैसे आखिर में जब वो सदमा पहुंचता है तो यहाँ पर वो बच्ची की शादी होने से पहले वो पढ़ना चाहती थी, लेकिन ऐसा आज भी होता है कि बहुत सी बच्चियाँ पढ़ना चाहती हैं लेकिन शादी की वजह से पढ़ने नहीं दिया जाता।
हम्म।
तो ये कहानी हमें ये बता रही है कि नाउम्मीदी कुफ्र है, हमें उम्मीद पर रहना है, और वो इतना सब कुछ होने पर भी हिम्मत नहीं हार रही है।
हम्म। जी।
हाँ, हमें कहना कहते हैं ना कि समाज और माशरा ये एक बहुत बड़ी ताकत होता है जो किसी को भी आगे बढ़ाने में साथ देता है।
हम्म हम्म।
हालात वक्ती होते हैं, जज्बाती होते हैं, जज्बात में आके इंसान थोड़ा बहुत आ, कहना चाहिए टूट सकता है, लेकिन अब तक ऐसा हुआ नहीं है कि कोई हिम्मत तोड़ दे। और ख़ास तौर पे औरतें बहुत हिम्मत वाली होती हैं, हर मैदान में उन्होंने अपना सिक्का जमाया है। और यहाँ पर भी यही चीज़ है, जैसे कि सौले आबिद हुसैन का बताने का मकसद यही है कि उसने कितनी कुर्बानियाँ दी, कितनी कितने सालों से तकलीफ़ें उठाई, लेकिन उसके बावजूद उसने अपने मुंह से कभी उस तकलीफ़ का, उस आ, कहना चाहिए कि आ, जो दर्द दिया गया उसको उसने कभी लब पे नहीं लाया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
आखिर तक वो यही कह रही है कि ऐसा कैसा हो सकता है, कोई मेरी जगह कैसे ले सकता है।
जी।
यानी वो ये कोशिश कर रही है कि मुझे मेरी मुझे मेरा रिश्ता बचाना है, मुझे आगे बढ़ना है, क्योंकि अभी भी अगर ये तमाम चीज़ें उसके साथ हो गई हैं तो उसके दो बच्चे तो ऑलरेडी हैं, दो लड़कियां और एक बेटा है, तो कहीं ना कहीं उसके उनके लिए वो आगे अपनी पढ़ाई करेगी और अपने समाज में अपना मकाम बनाएगी।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म। जी मैम, फिर कहीं ना कहीं ये जो Afsana है वो एक दौर को तो दिखाता ही है कि शायद हो सकता है उस दौर की जो औरतें हैं वो इतनी जुल्म सहकर भी चुप रह जाती थी, और फिर इस दौर में अगर हम आते हैं तो क्या अब जो स्थिति है, जो सिचुएशंस हैं वो कुछ बदल चुकी हैं?
जी हाँ, उस दौर में पढ़ी लिखी लड़कियां भी जुल्म बर्दाश्त कर जाती थी, बड़ी से बड़ी तकलीफ़ को कभी अपने मायके में आके नहीं बताया करती थी, क्योंकि जब वो घर से रुखसत होती थी शादी करने के बाद तो उन्हें ये सिखा के भेजा जाता था कि आपको तकलीफ़ आके नहीं बतानी है, आपको रोना नहीं रोना है, आपको तकलीफ़ें नहीं बतानी है, वहाँ की बुराइयाँ नहीं करनी है।
हम्म हम्म।
लेकिन आज जब हम के जो जितना समाज जो है जागरूक हो चुका है, जब आज हम अपनी बच्ची को कहते हैं कि अगर कुछ भी हुआ सबसे पहले हमें बताना, तो आज की लड़की बेदार हो चुकी है।
जी।
आ, यही नहीं, वो आ, कहना चाहिए कि वो हर तरह का मुकाबला कर सकती है आज की लड़की, वो खामोश नहीं रहती। सदमा उसे आज भी होता है, क्योंकि जब भी कोई तलाक हो या शौहर का इंतकाल हो जाए तो ज़ाहिर सी बात है असर पड़ता है दिमाग पर और हमारे दिल पर, लेकिन ये वक्ती तौर पर होता है।
हुँ, हुँ।
फिर वो दोबारा अपने आप को समेट लेती है और अपने आप को जो है संभाल लेती है और कहना चाहिए एक नया अज़्म, नया जोश पैदा करती है अपने अंदर कि मुझे अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने आप के लिए कुछ करके दिखाना है। तो आज की औरत एकदम अलग है, कहना चाहिए तरक्की आप।
बिल्कुल। जी। जी, क्योंकि मैम हमारे साथ हमारे बहुत से अ, दर्शक हैं और जमात 9 के बच्चे हैं और अब कई जगह ये संजीदगी समझने लगे हैं। तो हमारे साथ हमारे बहुत अ, सारे पुरुष मित्र या फिर कहें कि अ, पुरुष व्यूअर्स भी हैं, मेल व्यूअर्स भी हैं। तो उन्हें आप इस अफ़साने के ज़रिए क्या सबक है जिससे रूबरू कराना चाहेंगी?
मैं इस सबक के ज़रिए उन तमाम नौजवानों को यही पैगाम देना चाहूँगी कि ज़रूरी है समझदारी दोनों को दिखानी है, दोनों को समझ के चलना है।
हुँ।
आज तो है ही कि हमें जो है मसावात मर्द ज़न, यानी कि दोनों को बराबर के हुकूक दिए गए हैं। आप जब दर्द समझेंगे तो आपका भी दर्द समझा जाएगा। वक्त देना बहुत ज़रूरी है अपने आप को, और दोनों में मोहब्बत बहुत ज़रूरी है। और जो चीज़ें हम कहते हैं ना कि बाहर ढूंढते हैं, वो हमें घर में ही मिल सकती है आसानी से। तो मैं तमाम नौजवानों से कहूँगी कि अगर वो प्यार चाहते हैं तो प्यार दें, क्योंकि कहा जाता है कि जो देंगे वही वापस मिलने वाला है।
बिल्कुल। तो मैम Afsana तो हमने आपसे ये खूबसूरत सा जान लिया है। ऐसे में आप अ, से अगर चाहें कि कुछ चंद लाइनें, कुछ शायराना अंदाज़ में जो कि एक हमारी जो एक औरत है जिसका कि Afsana- woh toot gayi उसको हम जान रहे हैं, तो वो भी आपसे चाहेंगे।
मैं यही कहूँगी कि कई मर्तबा ऐसा होता है कि जब ऐसे हालात आते हैं कि जब तलाक का हो या फिर बेवा हो जाती हैं औरतें, तब सदमा पहुंचता है और वो वक्ती तौर पर टूटती हैं।
हुँ।
लेकिन ऐसा मैंने कभी नहीं देखा कि मुस्तकिल तौर पर कोई औरत टूटी हो। जैसे कि सालेहा आबिद हुसैन ने बताया है कि वो टूट गई टूट गई कुछ वक्त ही, क्योंकि सदमा पहुंचता है कि इतने साल की शादी थी, कैसे टूट सकती है।
हुँ।
तो यही कहूँगी कि जुगनू भी नारसा है अगर खौफ दिल में हो, जुगनू भी नारसा है अगर खौफ दिल में हो, हिम्मत बुलंद हो तो सितारा करीब है। तो मेन काम है अपनी हिम्मत का।
जी। हुँ।
और जहाँ तक औरत की बात है तो वो सबसे ज़्यादा हिम्मती भी है, बर्दाश्त की हद भी औरत औरत में ज़्यादा है, इसीलिए औरतों ने हर जगह पर अपना सिक्का मनवाया है।
जी, वाह! बहुत खूब मैम। और ऐसे में मैम क्योंकि हम इस कहानी में देख रहे थे, इस अफ़साने में देख रहे थे, बहुत से किरदार हैं। आपने सभी किरदारों के से हमें रूबरू करवाया कि वो औरत है और जो शौहर है उसका भी। वहाँ हम देख रहे हैं इस अफ़साने में 3 अ, बच्चे भी हैं। तो अगर एक देखा रुख देखा जाए तो ऐसे में उन बच्चों का अपनी वालिदा के प्रति क्या एक स्टैंड हो सकता है, अगर उस पर भी आपसे जानना चाहें तो?
बहुत अच्छा सवाल किया आपने। बच्चों बच्चे तो बचपन ही से जो है अपने वालिद के आ, कहना चाहिए प्यार से महरूम रहे।
वालदा से ही उनका रिश्ता ज़्यादा बना रहा, लेकिन वालदा भी वालिद के उस बर्ताव की वजह से हमेशा परेशान रहा करती थी, दिमागी तौर पर, ज़हनी तौर पर।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो वो बच्चों को जवाब नहीं दे पाती या बच्चों के साथ वो वक्त जो कहते हैं ना हम लोग, जो कीमती वक्त होता है बचपन का, वो नहीं दे पा रही थी। तो बच्चों पर भी इसका ये असर हुआ कि ज़ाहिर सी बात है जब वालिदैन में ना इत्तेफाकी होगी तो उसका असर बच्चों पे ज़रूर होगा।
हम्म, हम्म।
तो हमें ये चीज़ पर ध्यान देना है कि हम अपने घर में भी जो है वो माहौल अच्छा रखें, क्योंकि बच्चा उसका पहला जो स्कूल है वो उसका खुद का घर है और जो पहला टीचर है उसके अपने पेरेंट है, वहाँ से वो बहुत कुछ सीखता है।
जी। हम्म, हम्म। ऐसे में मैम आपसे एक अ, बात पर और जानना चाहेंगे, क्या ज़ुल्म सहते रहना अ, उचित है, ठीक है या फिर उसकी एक हद होनी ही चाहिए?
नहीं, जुल्म सहते रहना उचित तो नहीं कहा है, क्योंकि जुल्म सहना भी गुनाह है और करना भी गुनाह है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
और अगर कोई चीज़ गलत हो रही है तो हमें पूरा इख्तियार है कि उसके बारे में हम सही तौर पर मशवरा करें, एक दूसरे से बातचीत करें।
हम्म, हम्म।
बात करने से बहुत सारे कहना चाहिए मसाइल का हल हो सकता है।
जी।
तो अगर हमने बात ही करना बंद कर दी और हमने एक दूसरे को नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया तो मसले वहीं से पैदा होने शुरू हो जाते हैं।
हम्म, हम्म। जी। इस अफ़साने को बेहतर तरीके से जानने के लिए हमारे बच्चों को क्या करना चाहिए? इस अफ़साने को दोहराना है या फिर इसकी मश्क, इसके सवालातों को देखना है, इस पर भी आप हमारे बच्चों को बता दें।
बेशक। आ, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि इसका जो कहानी है पीपीटी पर कि टेक्निक यहाँ दिया गया है, यानी कि तरीका कहानी को पेश करने का अंदाज़। तो मैं तमाम बच्चों से दरख्वास्त करूँगी कि कहानी को दो या तीन मरतबा पढ़े। एक बार में आपको समझ में नहीं आएगा तो दो मरतबा तीन मरतबा तो आपको गिरहें खुलना शुरू हो जाएंगी कि कहानी आपसे क्या कह रही है। कहानी बयानिया अंदाज में यानी कि जुमलों में बयान की गई है, साथ ही साथ मकालमा भी बताया गया है। फ्लैशबैक टेक्निक भी काम चल रहा है, जैसे कि मैंने कहा कि वो कई कई जगहों पे सोचने का काम अंजाम दे रही है। ज़बान व बयान बहुत आसान है, दिलचस्प है। अंग्रेज़ी के लफ्ज़ों का ख़ास तौर पे इस्तेमाल किया गया है। बरमहल मुहावरों का भी इस्तेमाल किया गया है। आप देख सकते हैं कहीं किसी तरह की दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, आप आसानी से इस सबक को समझ सकते हैं।
हम्म, हम्म।
सरगर्मी, अभी अफसाने का खुलासा तो मैंने आपको समझा ही दिया है। जिस वक्त आप ये कहानी पढ़ेंगे आपको भी अफसाने का जो है खुलासा आप भी पढ़कर सुना सकते हैं और या लिख भी सकते हैं। अफसाने का तजुर्बा, आपने इस अफसाने से क्या सीखा? तो मैंने कहा नाउम्मीदी कुफ्र है, हमें उम्मीद नहीं हारनी है। अगर किसी तरह का मसला है तो उस मसले को हल किया जा सकता है। अफसाने की अज्जाए तरकीबी पर मैंने आपसे बहस की, साथ ही साथ सालेहा आबिद हुसैन की ज़िंदगी के बारे में और उनके इजहार ख़याल के बारे में आपको बताया, जहां वो औरतों के ताल्लुक से हुस्न ज़न को बता रही हैं कि बड़े से बड़ी मुश्किलात का सामना कर सकती है। अफसाने की रोशनी में सालेहा आबिद हुसैन ने जो फ़न का जायज़ा लिया है अफसाने का, मगर वो टूट गई, इस पर जो है उसलूब निगारी वो बहुत ही ज़बरदस्त है।
कई जगहों पर कहावतों का भी इस्तेमाल किया गया है। साथ ही साथ मुहावरे, मुहावरे और कहावतें हमारी आम बोलचाल की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहमियत रखती हैं, क्योंकि हम उर्दू ज़बान के दिलदादा हैं, उर्दू हमारी अपनी मादरी ज़बान है, तो कहीं ना कहीं हमें जो है अपनी घरेलू ज़बान में भी जब हम आम बातचीत करते हैं तो मुहावरात और कहावतों का इस्तेमाल करते रहना चाहिए। अफसाने का किरदार बहुत ही सादा है और अफसाने का मरकज़ी जो किरदार है वो ख़ुद वो औरत है जो टूट गई।
जी, वाकई बहुत खूब रहा ये Afsana। मैम आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे इस अफसाने को हमारे जमात 9 के बच्चों के साथ बांटने के लिए, साझा करने के लिए। हमारे साथ है ma'am Baby Tabassum Mohammad Umar Ansari, ma'am secondary teacher हैं Anjuman I Islam high school CST Mumbai से। मैम बहुत बहुत धन्यवाद, आदाब।
Thank you.
अ, मैम हमारे साथ रही हैं और इस सत्र में हमने उर्दू ज़ुबान के लिहाज से खूबसूरत अफसाने को, जो कि एक बेहद संजीदा Afsana भी कहा जा सकता है और एक सबक भी देता है कि ज़ुल्म सहना भी उस हद तक है जहाँ तक कि गलत ना हो, और उसके बाद आवाज़ उठाएं, नहीं तो आप भी उस ज़ुल्म में हिस्सेदार हो जाएंगे। मैं आप सभी से एक और अनुरोध करना चाहूँगी। हम सभी जानते हैं कि हमें भारत देश में रहने के नाते, इसके नागरिक होने के नाते बहुत से अधिकार, यानी हमारे मौलिक अधिकार और हमारी जिम्मेदारियां हम पर आती हैं। ऐसे में आवाज़ तो हम उठाते हैं, जो कि हमने आज इस अफसाने में भी देखा, और वहीं आवाज़ उठाने के साथ-साथ एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी हम निभाते हैं, वो है अपना मतदान, अपना वोट देने का अधिकार। तो आप सभी से अनुरोध करूंगी कि आप भी अपना कीमती मतदान, कीमती वोट ज़रूर दें। हम कुछ ही मिनटों में आपके लिए C I T N C E R T द्वारा प्रसारित एक और लाइव सत्र लेकर हाजिर होंगे। ये कक्षा 9 के बच्चों के लिए साइंस का एक सत्र होगा, जिसमें हम पढ़ेंगे topic the, uh, structure of atom. तो स्ट्रक्चर ऑफ एटम अपने आप में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा कक्षा 9 के बच्चों के लिहाज से। यहाँ मैं सृजन राजपूत आप सभी से चाहूँगी इजाज़त। नमस्कार।